नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपना YouTube channel Piyush knowledge studio में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि CSBC यानी Bihar police constable द्वारा जो इक्कीस हज़ार Post पर वैकेंसी निकाली गई थी और जिसका एग्ज़ाम है जो कैंसिल कर दिया गया था, उसका अब Admit Card जारी कर दिया गया है। यानी आज से आप सभी Admit Card download कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि कैसे आप Admit Card को download कीजिएगा। ए टू जेड प्रोसेस को मैं बताने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और एग्ज़ाम से रिलेटेड हर एक जानकारी को मैं बताऊंगा वीडियो के अंत में। तो सबसे पहले हम जान लेंगे कि कैसे Admit Card download करना है आपको। तो सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और एग्ज़ाम डेट जो है दोस्तों, आप सभी का सात से 28 अगस्त तक आप सभी का एग्ज़ाम चलने वाला है। तो इसी बीच आपका Admit Card है जो जारी कर दिया गया है। जिन कैंडिडेट का सात अगस्त से होगा उनका पाँच दस दिन पहले Admit Card वेबसाइट पे अपलोड कर दिया जाएगा। अभी फ़िलहाल उसका जो दिया गया है कुछ जानकारी उसको बताया गया है, पूरा अभी Admit Card जारी नहीं हुआ है। तो चलिए सबसे पहले आपको इस डाउनलोड वाले बटन पे क्लिक कर लेना है, जिस पे लिखा हुआ है download written exam admit card. इस पे जैसे ही आप लोग क्लिक कीजिएगा तो रीडायरेक्ट हो जाइएगा आप Bihar police constable के ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहां से आप सभी अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या मोबाइल नंबर डाल के Admit Card को download कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर या पासवर्ड नहीं पता है तो आप अपने मोबाइल नंबर से भी download कर सकते हैं। आपने जो भी मोबाइल नंबर यूज किया होगा अप्लाई करने में, उसी मोबाइल नंबर को यहाँ पर डालिएगा और कैप्चा डालिएगा। अगर इनवैलिड आप सही का बता रहा है तो आप अपने रजिस्ट्रेशन नंबर से डालिएगा, डेट ऑफ बर्थ सही डालिएगा और कैप्चा को रिफ्रेश करके डालिएगा दोस्तों, तभी आपका यहाँ पर download हो पाएगा, अन्यथा बार बार इनवैलिड बताएगा। तो इस प्रकार से आप सभी को अपने अनुसार यहाँ डिटेल्स को फिलअप कर लेना है। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी देख सकते हैं कि मैंने अपना यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर को डाल दिया है। दोनों में से कोई एक ही डिटेल्स आप लोग यहाँ डालिएगा, चाहे तो आप रजिस्ट्रेशन नंबर डाल सकते हैं या फिर आप अपना मोबाइल नंबर डाल सकते हैं। दोनों में से कोई एक डिटेल्स को डालकर आपको यहाँ पर डाउनलोड वाले बटन पे क्लिक करना है, सबमिट वाले बटन पे। तो दोस्तों, जैसे ही आप लोग सबमिट के बटन पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने देख सकते हैं कि रिटर्न एग्जाम का डिटेल्स आया है। तो आपका जो भी डेट रहेगा उस अनुसार आपका Admit Card जारी किया जाएगा। अभी तो फिलहाल आप सभी का जो रोल नंबर वगैरह है और एग्ज़ाम सेंटर का डिटेल्स को यहाँ पर बताया गया। आप लोग देख सकते हैं कि इस Admit Card में बताया गया है कि एग्ज़ाम जो होने वाला है वो इक्कीस अगस्त को होगा। तो हर कैंडिडेट का अलग अलग डेट होने वाला है, तो उसी प्रकार आप सभी का Admit Card जारी किया जाएगा। और यहाँ बताया जा रहा है you can download admit card from चौदह अगस्त, यानी चौदह अगस्त से आप लोग download कर सकते हैं। यानी जिसका भी एग्ज़ाम इक्कीस अगस्त को होगा वो चौदह तारीख से अपना Admit Card download करना शुरू कर देंगे। तो इस प्रकार से देख सकते हैं। और एग्ज़ाम जो टाइमिंग होने वाला है वो देख सकते हैं कि बारह बजे से दो बजे तक एग्ज़ाम चलने वाला है, दो घंटा, और साढ़े नौ बजे रिपोर्टिंग टाइम है। और यहाँ पर देख सकते हैं एग्ज़ाम सेंटर भी बता दिया गया, बाकी हर एक डिटेल्स आपका यहाँ पर मेंशन रहेगा। एक बार आपको चेक करके वेरीफाई कर लेना है, तभी आप लोग आगे बढ़िएगा दोस्तों। तो इस प्रकार से कुछ एग्ज़ाम Admit Card का डिटेल्स है जो मेंशन किया गया है CSBC के द्वारा। अब दोस्तों जानते हैं कि एग्ज़ाम पैटर्न में क्या बदलाव किए गए हैं और कैसे एग्ज़ाम होगा, उसकी जानकारी को हम फुल इन्फॉर्मेशन के साथ एक बार देख लेते हैं। तो दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कि सिपाही भर्ती द्वारा वेबसाइट के थ्रू यहाँ पर ऑफिशियली तौर पे एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है। जो भी कैंडिडेट अगर एग्ज़ाम देंगे उनको ये नोटिफिकेशन देख लेना बेहद आवश्यक है। तो यहाँ पर देख लीजिए कि सात अगस्त से आप सभी का एग्ज़ाम है जो शुरू होगा, जो कि अट्ठाईस अगस्त तक चलेगा और ये एक ही पाली में होगा। दोस्तों इससे पहले आप सभी को पता होगा कि जो पहले एग्ज़ाम हुआ था 2023 में, वो आप सभी का दो पालियों में एग्ज़ाम लिया गया था, प्रथम पाली और द्वितीय पाली में। पर इस बार है जो आप सभी का एक ही सीटिंग होने वाला है, जो कि आप सभी का बारह बजे से स्टार्ट होगा और दो बजे यहाँ पर एग्ज़ाम है जो ख़त्म होने वाला है और ये अट्ठाईस तारीख तक चलेगा। और उसी बीच यहाँ पर Admit Card भी download करने का जो प्रावधान दिया गया वो बताया गया। मैं इससे पहले बता दिया हूँ कि कैसे आप सभी को Admit Card download करना है। उस प्रकार यहाँ पर तिथि वाइज यहाँ पर जानकारी को दी गई है, अच्छे तरीके से बताया गया है कि कैसे आप सभी को O R marksheet fill up करना है। इस बार कोई भी आपका बदलाव नहीं हुआ है और इस बार कोई चांस नहीं है कि आपका यहाँ पर लीक हो क्वेश्चन पेपर। तो इस प्रकार से यहाँ जानकारी दी गई है। यहाँ पर आप सभी दोस्तों देख सकते हैं कि ओ आर मार्कशीट का एक सैंपल पेपर जो है दे दिया गया है। तो आप सभी देख सकते हैं, जो कैंडिडेट पहले दे चुके हैं उनको तो पता ही होगा। और इस प्रकार से देख सकते हैं कि आपका ओ आर मार्कशीट रहने वाला है और यहाँ आप सभी को डिटेल्स भरना है और इस वाले सेक्शन में आप सभी को अपना आंसर है जो कलर करना है। एक बात दोस्तों और, जो भी कैंडिडेट एग्जाम देने जाएंगे वो अपना आईडी प्रूफ और दो कलर फोटोग्राफ जरूर ले जाएंगे पासपोर्ट साइज का, तभी उनको यहाँ पर एग्ज़ाम सेंटर में प्रवेश दिया जाएगा, अन्यथा उनको एंट्री नहीं मिलेगी। तो इस प्रकार से यहाँ पर फुल नोटिफिकेशन में बताया गया है और हर एक जानकारी मैंने दे दी है। अगर आपके मन में कोई डाउट हो तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए गुड बाय एंड जय हिंद।